दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। Welcome to Mahesh Academy YouTube channel. 28 February 2023 KVS PRT morning shift यानी कि फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चंस को लेकर के हम हाजिर हैं आपके सारे सेगमेंट से। एक स्टूडेंट के द्वारा ये भेजा गया पूरा का पूरा व्हाट्सएप पर सवाल, तो सबसे पहले तहे दिल से शुक्रिया है इन्हें। और यहाँ पर जब हम बात करते हैं या जिन भी बच्चों ने अभी तक क्वेश्चंस हमें सेंड किए हैं उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। जब हम सीडीपी के सेगमेंट को लेकर के बात करते हैं तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड आप यहाँ पर पढ़ पा रहे होंगे। उसके बाद डिसकैलकुलिया पूछा हुआ था आपका। मेंटल हेल्थ, मैक्सिमम क्वेश्चंस जो है वो आपके मेंटल हेल्थ से पूछे गए थे। ध्यान रखिएगा आरपीडब्ल्यूडी एक्ट की बात करते हैं 2016, सब कुछ मैंने बताया पढ़ाया हुआ है। यहाँ पर ऑटिज्म के को लेकर के अगर हम बात करें, ऑटिज्म से या ऑटिज्म के विकार को लेकर के बात करें, हमारे नोट्स में भी ऑटिज्म के बारे में जो है ये चीज़ें मेंशन थी, तो जो बच्चे पढ़े होंगे वो बहुत अच्छे से जानते हैं, आपने भी बहुत अच्छे से इन पेपर को किया होगा। मतलब इस स्टूडेंट के हिसाब से पेपर बढ़िया था। बाकी अलग-अलग बैचेस जो आपके शिफ्ट को लेकर के बात करें तो क्वेश्चंस जो है वो वेरी कर रहे हैं, कभी आपके कठिन सवाल पूछे जा रहे हैं, कभी आपके जो है इजी क्वेश्चंस जो है वो आ रहे हैं। यहाँ पर रीजनिंग को लेकर के बात करें तो सीटिंग अरेंजमेंट से एक क्वेश्चन था, अल्फ़ाबेट के और डायरेक्शन के क्वेश्चंस जो है वो यहाँ पर देखने को मिले। कंप्यूटर में यूपीआई का फुल फॉर्म पूछा था, ध्यान रखिएगा ये यूपीएस करके होगा आपका, ठीक है, ध्यान रखिएगा यूपीएस जब अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई की बात करते हैं, यूपीआई तो आपका जब पेमेंट गेटवे वाला हो गया। चलिए देखते हैं यहाँ पर यूपीआई का फुल फॉर्म आप लोग लिखिए कमेंट सेक्शन में, ठीक है, देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर यूपीआई का फुल फॉर्म जो है वो बताते हैं। स्विच जो है वो किस टाइप से यूज़ में आता है, स्विच की अगर हम बात करें, हब राउटर्स को लेकर के बात करें तो हमने परसों आपको OSI layer, open system interconnection layer के बारे में बताया था। सात लेयर्स होती हैं, सबसे नीचे से पहली लेयर फिजिकल लेयर होती है। स्विच, हब और राउटर को लेकर के बात करें तो ये सब वही काम कर रहे होते हैं। ब्राउज़र से क्वेश्चन था पूछा गया था, इंग्लिश में सेंटेंस रीअरेंजमेंट के चार सवाल थे। वोकेबुलरी की बात करें पांच क्वेश्चन आपके, क्लॉज से तीन सवाल जो है वो देखने को मिले। टेंस से पांच क्वेश्चन, मैंने बताया टेंस आप चारों अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, बहुत अच्छी तरीके से आपका पांच ये सब फ्री के मार्क्स हैं, मतलब पहले से जो चीज़ें पता है कम से कम उसे तो आप देख के जा ही सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आगे चलते हैं, हिंदी में रिमझिम बुक से क्वेश्चन थे। यहाँ पर चैप्टर से बानो वाले चैप्टर की बात करें, लोन पुगार वाले चैप्टर को लेकर के बात करें, तितली और कली जो है पोयम, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे वहाँ से सवाल जो है वो देखने को मिले। आगे यहाँ पर आपको लेकर के चलते हैं, इसमें तितली कली की बात करें, समास से क्वेश्चन जो है वो एक देखने को मिला, एक संधि से सवाल था, लिंग और वचन से जो है वो एक एक सवाल देखने को मिले जब हम हिंदी की बात करते हैं। मैथमेटिक्स में न्यूमेरिकल सीरीज से सवाल, घंटी का एक सवाल जो है वो दिया हुआ था, ठीक है, कि कितनी देर में बजेगी घंटी, वो वाला सवाल जो आता है, टाइम डिस्टेंस जो हमेशा पूछा जाता है आपका। यहाँ पर किलोग्राम को ग्राम में चेंज करने का सवाल जो है वो दिया हुआ था। तो जब हम बात करते हैं आपके क्वेश्चंस को लेकर के ईवीएस में बात करें कुड़ुक भाषा में और यहाँ पर तोरांग किसे जो है कहते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया, तो लैंग्वेज से आपके सवाल जो है वो ईवीएस में देखने को मिले। तो ये चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा जब हम बात करते हैं आपके प्रीवियस पेपर में जो जो चीज़ें बताई गई हैं, एटलीस्ट जो अभी सेकंड शिफ्ट लास्ट पेपर है उनका भी आपका 28 फरवरी आज लास्ट है KVS PRT के एग्जाम का, तो कम से कम वो इन चीज़ों को देख करके जा सकते हैं। इंटरव्यू की सीरीज़ हमने शुरू कर दी है, KVS demo and interview नाम की प्लेलिस्ट है, आप उसे ज़रूर देखिए। आपके कितने भी मार्क्स क्यों ना आ रहे हों, 115, 120 कुछ भी आ रहे हैं, लेकिन आपको इंटरव्यू में बैठना है ये सोच करके और इंटरव्यू की तैयारी में जुट जाइए, ठीक है। कट ऑफ वगैरह का मैंने अलग वीडियो बना दिया है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो सारे लिंक्स आपको मिल जाएंगी, उसे देख करके जाइएगा। Telegram channel MAHESH ACADEMY से आप ज़रूर जुड़े रहें। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।